स्वागत है दोस्तों, कैसे हैं? एकदम झमाझम। मालूम है आपको ये चैप्टर बस इतनी सी साँसें बाकी हैं और ये चैप्टर भी अपन खट निपटा देंगे। और इस चैप्टर से आपको श्योर शॉट फाइव मार्क्स एग्जाम में मिलेंगे, यानी गिफ्ट है आपकी ये, और इस गिफ्ट को हम पूरा ग्रैब करेंगे। कल हम लोगों ने अपने लास्ट वीडियो में ये डिस्कस किया था कि अगर हम न्यूमरस ट्रांजैक्शन कर रहे हैं या फ्रीक्वेंटली ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो फिर सरकार हमारी जो नॉर्मल बुक्स हैं उसमें छोटी मोटी एंट्री से काम नहीं चलेगा। फिर हमको बकायदा सिस्टमैटिकली इन ट्रांजैक्शन के लिए अलग से एक सेपरेट सेट मेंटेन करना होगा, सो that हम इस मोड से जो business कर रहे हैं उसके प्रॉपर ट्रांजैक्शन को कंट्रोल कर सकें, हमारी जानकारी में हर चीज हो और कोई भी चीज स्किप ना करे। तो उसके लिए हमसे बोला गया कि अगर आपके ट्रांजैक्शन फ्रीक्वेंट हैं लेकिन न्यूमरस नहीं है तो आप बना लो सिर्फ डे बुक, और डे बुक में आप सब चीजें लिखते जाओ, लेकिन डे बुक की कोई भी चीज मेन बुक में नहीं आएगी। कब तक? जब तक माल एक्चुअली ना बिक जाए, और ईयर एंड पर जितना माल ग्राहक के पास पड़ा है उसकी सूचना आपको वो डे बुक दे देगी। यानी अब हम मेन बुक्स में कुछ नहीं कर रहे, जब माल भेज रहे हैं तब कॉलम नंबर वन टू थ्री फोर में एंट्री कर रहे हैं, जब माल वापस आ रहा है तो एंट्री कर रहे हैं कॉलम नंबर फाइव सिक्स सेवन एट में। हाँ, लेकिन जब माल एक्सेप्ट कर लिया जा रहा है तो उसकी एंट्री हो रही है नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व में, और फिर हम जा रहे हैं अपनी मेन बुक्स में जहाँ पर हम रिकॉर्डिंग करते हैं यस कि माल बिक गया। और कॉलम नंबर तेरह में जितनी सेल वैल्यू, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जितनी सेल वैल्यू का माल पड़ा है बैलेंसिंग फिगर में, वो क्या है? ये सेल वैल्यू है उस स्टॉक की जो हमारे ग्राहक के पास पड़ा है। तो ईयर एंड पर जब आप दुकान में क्लोजिंग स्टॉक की गिनती करेंगे तो ये स्टॉक वहाँ पे नहीं होगा, और कैसे हो, ये तो ऑलरेडी ग्राहक के पास पड़ा है। तो वहाँ पर जितना माल पड़ा है वो भी है तो अपने अपने ही दिख रहा है, किसी और का थोड़ी है। तो वो माल मेरे ट्रेडिंग अकाउंट में भी आना चाहिए और बैलेंस शीट में भी आना चाहिए, लेकिन आना काहे पे चाहिए? तो आना चाहिए कॉस्ट या एनआरबी विचेवर is less पर। अगर एनआरबी दे दे तो बहुत अच्छी बात, लेकिन ना दें तो आप कॉस्ट तो निकाल ही सकते हैं। और कॉस्ट इक्वल्स व्हाट, हमारे लिए जो माल मिला है, जो हमारे लिए वैल्यू मिली है, वो मिली है सेलिंग प्राइस पर। तो cost plus profit equals to selling price, तो सेलिंग प्राइस माइनस प्रॉफिट करेंगे तो आ जाएगा कॉस्ट, और उस कॉस्ट पर क्लोजिंग स्टॉक लिखेंगे। क्या एंट्री होगी? सिंपल तो है, inventories with customer on sale और return account debit to trading account credit at cost या एनआरबी विचेवर इज लेस. ठीक है सरकार। और जब माल बिका, माल बिका तो माल बिका तो एंट्री हुई, normal, simple normal, debtor account debit, trade receivable account debit to sale account credit. तो चलो सरकार, मैंने आपके लिए क्वेश्चन डेवलप किया है, एक अच्छा सा क्वेश्चन डेवलप किया है जो आपके पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर करेगा। पहले हम इस क्वेश्चन को यह मानते हुए कर रहे हैं कि हमारे ट्रांजैक्शन फ्रीक्वेंट है, न्यूमरस नहीं है, क्योंकि जब ट्रांजैक्शन न्यूमरस नहीं होते, सिर्फ फ्रीक्वेंट होते हैं, तो उस केस में हम सिर्फ डे बुक बनाते हैं और सिर्फ मेन बुक्स में एंट्री कब करते हैं, जब माल बिक जाता है, और ईयर एंड पे जितना माल नहीं बिकता। चलिए तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तारक मेहता का उल्टा चश्मा, sold goods on approval और return basis to the following client during the month ended 31st March 2020। और जो टाइम दिया है अप्रूवल के लिए वो कितना है, एक महीना। अब तारक मेहता इसलिए क्योंकि वहां बहुत ज्यादा कैरेक्टर है, है ना, बाकी जगह इतने कैरेक्टर नहीं मिल पाते अपने को। तो मालिक गुड्स सेंड टू जेठालाल कब, 5 मार्च को, और अमाउंट है 50,000। दया को माल भेजा, भेजा बेचा नहीं है अभी, ट्वेल्थ ऑफ मार्च को, अमाउंट है 60,000। पोपटलाल को माल भेजा 15 मार्च को, अमाउंट है 40,000, तो 60 प्लस 40 वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, डेढ़ लाख का माल भेज दिया। ये बिल्डर साहब को भेजा, मार्च साहब को भेजा 20 मार्च को, अमाउंट है 25,000। फिर बबीता जी को भेजा 22 मार्च को 90,000, और टप्पू सेना को भेजा ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च को 35,000। तो कुल मिला के कितना हुआ, 90, एक बीस, एक चालीस और एक पचास, एक पचास और एक पचास, 3 लाख का माल मैंने मार्च महीने के दौरान इन 6 लोगों को अप्रूवल और रिटर्न बेसिस पर भेजा है। चलिए देखते हैं इसको हम कैसे रिकॉर्ड करेंगे। अब यहां पर ये माल भेजा तो जो सेल्स और रिटर्न डे बुक है उसके पहले 4 कॉलम, कॉलम नंबर 1, 2, 3 एंड 4, उसमें से जो कॉलम नंबर 3 है लेजर फोलियो, आप उसको स्किप कर सकते हैं क्योंकि आपके क्वेश्चन में लेजर फोलियो नंबर दिए नहीं है। तो जब लेजर फोलियो नंबर है नहीं तो आप लिखोगे क्या, ब्लैंक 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 ब्लैंक, इससे अच्छा छोड़ दो। तो हमारी वैसे शीट इतनी छोटी होती है, उसमें 13 कॉलम बनते ही नहीं है, तो एटलीस्ट 3 कॉलम जो बिना काम के हैं वो आप हटा सकते हैं। ठीक है, चलो अब आगे देखें। अप्रूवल रिसीव हुई है पहली दया भाभी के पास 40,000 की ऑन ट्वेंटी मार्च, और दया बहन को अपन ने माल कितना भेजा था, 60,000 का। समय दिया था एक महीना, यानी 12 मार्च से एक महीने का समय होता है 12 अप्रैल, और दया बहन ने 40,000 का अप्रूवल हमें दे दिया है out of 60,000। What about the remaining 20,000? या हो सकता है उसका उन्होंने रिजेक्शन कर दिया हो, और या फिर हो सकता है कि ना उन्होंने रिजेक्शन दिया ना उसका अप्रूवल दिया। तो 31 मार्च को, that is on year end, year end वो माल अभी भी दयाबेन के पास पड़ा है, जिसके बारे में ना तो हाँ है ना ना है। चलो और आगे, भिड़े मार्ट साहब ने 29 मार्च को पच्चीस हजार का अप्रूवल दे दिया और भिड़े साहब को अपन ने माल भी पच्चीस हजार का भेजा था। और बबीता जी को कितने का माल भेजा था? नाइन्टी थाउजेंड का। उसमें से बबीता जी ने 31 मार्च को पचास हजार का अप्रूवल दे दिया है। अब चूंकि सबको एक महीने का अप्रूवल दिया है और सबको माल बेचा है मार्च के महीने में, तो सबकी जो डेट है वो अभी भी बाकी है, यानी पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। अगर उन्होंने अप्रूवल भी नहीं दिया और रिजेक्शन भी नहीं दिया तो मुझे क्लोजिंग स्टॉक शो करना पड़ेगा। ओके मालिक, और आगे बात करते हैं। 31 मार्च तक रिजेक्शन क्या क्या है, ये सब क्वेश्चन दे रहा है आपको। पोपटलाल जिसको हमने चालीस हजार का माल भेजा था, भाई को कुछ भी समझ नहीं आया, इसलिए वो नल्ला घूम रहा है अभी तक, कुछ भी समझ नहीं आया, उसने वापस कर दिया, तो रिटर्न दिखा देंगे। बबीता जी ने देखो माल कितना भेजा था उनको हमने, सरकार नब्बे हजार का, उन्होंने उसमें से पचास हजार का अप्रूव कर दिया और, और बबीता जी ने पंद्रह हजार का रिजेक्ट भी कर दिया। लेकिन इन सबको मिलाने के बाद भी दोस्तों ध्यान से सुनना, नब्बे का भेजा था, पचास का अप्रूव, बचा चालीस, पंद्रह का रिजेक्ट, अभी भी स्टिल पच्चीस का माल बबीता जी के पास पड़ा है, जिसका ना तो अप्रूवल है ना रिजेक्शन है। यानी इकतीस मार्च को बैलेंसिंग वाला जो कॉलम है, कॉलम नंबर तेरह, उसमें पच्चीस हजार का माल बबीता जी के नाम से दिखेगा। ओके, और आगे देखो, जेठा जी ने पचास परसेंट गुड्स एक्सेप्ट करा, लेकिन शर्त रख दी कि भैया माल तो मैं लूंगा लेकिन ninety percent of invoice price पे लूंगा, नहीं लेना मुझे इतने महंगे पे, देना हो तो दो। तो हमने बोला ठीक है ले ले यार। तो अब पहली बात तो ये, पहली बात तो ये कि उनको हमने माल कितना भेजा था, पचास हजार का, उसका पचास परसेंट यानी पच्चीस हजार की सेलिंग प्राइस का माल उन्होंने पच्चीस हजार पर एक्सेप्ट नहीं करा, बल्कि उन्होंने एक्सेप्ट करा है दस परसेंट कम पर। तो पच्चीस हजार का दस परसेंट that comes to ढाई हजार, तो पच्चीस हजार माइनस ढाई हजार यानी बाईस हजार पांच सौ पे सेल डन हुई है। तो जो मैं सेल की एंट्री पास करूंगा वो बाईस हजार पांच सौ पे करूंगा और पच्चीस सौ का क्या करूंगा, एक तरह से रिटर्न दिखा दूंगा, तो हिसाब बराबर हो गया। अब what about remaining पच्चीस हजार, उसका क्या? उसका तो टाइम बाकी है, क्योंकि मैं एक महीने का क्रेडिट अलाउ करता हूं और पांच मार्च से एक महीना पांच अप्रैल होता है और हम इकतीस मार्च को अब जहां पर खड़े हैं वहां पर ना तो हां आई है और ना भी नहीं आई है, तो हमें उसको क्लोजिंग स्टॉक मानना पड़ेगा। चलो और आगे, प्रिपेयर सेल्स और रिटर्न डे बुक, ये कब बनेगी? जब ट्रांजैक्शन सिर्फ फ्रीक्वेंट है, न्यूमरस नहीं है। लेकिन अगर ट्रांजैक्शन फ्रीक्वेंट नहीं न्यूमरस है तो फिर ये तो बनेगी बनेगी, साथ साथ सेल्स और रिटर्न अकाउंट भी बनेगा। अच्छा ये तो बताओ सरकार कि ये जो तारक मेहता है वो प्रॉफिट प्रॉफिट कमाते हैं या ऐसे ही जनसेवा कर रहे हैं? नहीं साहब, तारक मेहता भी प्रॉफिट कमा रहा है। कितना? तो twenty five percent, twenty five percent.
ऑन कॉस्ट, कल लिखवाया था 25% ऑन कॉस्ट यानी सेल का 20%। ओके, तो अब हम बढ़िया इज्जत से एक बनाने जा रहे हैं सेल्स और रिटर्न डे बुक, ठीक है। फिर इसके बाद इसी क्वेश्चन को न्यूमरस मानते हुए डे बुक प्लस सेल्स और रिटर्न अकाउंट भी बना के देखेंगे। चलिए देखते हैं। देखो, आपकी सुविधा के लिए मैंने आपका टाइम बचाने के लिए फॉर्मेट तो पूरा बना लिया है। अब मैं इसमें सारे ट्रांजैक्शन फिलअप करूंगा ताकि अपना समय भी बचे और हमारी चीजें कॉन्सेप्चुअली आप तक पहुंच भी जाएं। तो सरकार पहले चार column, column number 1 2 3 4 good send के, अगले चार कॉलम रिजेक्शन के, रिटर्न के, अगले चार कॉलम एक्सेप्टेंस के और लास्ट कॉलम बैलेंस का। और ये बैलेंस काय पे आएगा? तो सरकार बैलेंस आएगा सेलिंग प्राइस पर, ठीक है ना सरकार। चलो देखते हैं। हाँ मालिक, सबसे पहला काम ट्रिक दे रहा हूं। सबसे पहले आपको ये वाला जो पार्ट है कॉलम नंबर 1 2 3 और 4 भरना है, एक एक करके चलेंगे। चलो मालिक, सबसे पहले हम जो ट्रिक है उसके अनुसार पहले चार कॉलम भरेंगे। यानी जब मैंने गुड्स सेंड उठाया तो goods sent, goods sent, goods sent, goods sent, goods sent. जब मैंने रिटर्न उठाया तो रिटर्न पूरा, जब मैंने एक्सेप्ट उठाया तो पूरा एक्सेप्ट, और बैलेंसिंग फिगर तो अपने आप आ ही जाएगा। तो पहले हम भर रहे हैं गुड्स सेंड वाला कॉलम। चलो मालिक देखते हैं। सबसे पहले माल भेजा था हमने जेठा भाई को, और जेठा भाई को कितना माल भेजा था? 5 मार्च, और अमाउंट 50,000, ठीक है सरकार। अगला दया बहन को भेजा था, कब भेजा था? 12 मार्च को, और अमाउंट था इसका 60,000। फिर फिफ्टींथ ऑफ मार्च को पोपटलाल को भेजा, और कितने का भेजा था? 40,000 का, ठीक है सरकार। फिर भिड़े मास्टर को भेजा था 25,000 का, और तारीख थी 20 मार्च। फिर इसके बाद 22 मार्च को बबीता जी को भेजा और अमाउंट था 90,000। और लास्ट टप्पू सेना को कब भेजा? 28 मार्च को, और अमाउंट था 35,000। तो ये लिख लेते हैं हम। अब मालिक जरा जल्दी से ये चेक करो कि इस मंथ में कुल कितना माल हमने इन अलग-अलग पार्टीज को अप्रूवल और रिटर्न बेसिस पे भेजा। तो मालिक 50 और 1, 1.5 लाख, 1.5 लाख और 90, दो चालीस, दो चालीस और 60, 3 लाख। तो टोटल कॉलम में आ गया कि इस महीने हमने कुल 3 लाख रुपए का माल अपनी अलग-अलग पार्टीज को अप्रूवल और रिटर्न बेसिस पर भेजा। अब चलो देखते हैं कि रिटर्न किस किस का आया। तो एक तो थे हमारे पोपटलाल, उन्होंने पूरा माल वापस कर दिया था, पढ़ा था ना अपन ने, और इज्जत से पढ़ना है, ऐसा पढ़ना है कि दिमाग में कहीं सेट हो जाए कि हाँ इस इसने रिटर्न किया था, इस इसने एक्सेप्ट किया था, ताकि जब हम ये भरें तो हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं वो चलता रहे कि यस ये तो मैंने पढ़ रखा है। तो पोपटलाल ने माल वापस करा था और कितना, पूरा की पूरा। तो पोपटलाल वाले कॉलम में 40,000 वापस। अब मालिक भेजा भी 40 और वापस भी 40 आ गया, तो 31 मार्च को इनका बैलेंस जीरो होगा।
ठीक है। फिर बबीता जी, हाँ बबीता जी को भी हमने भेजा था, 90 का माल भेजा था और उसमें से उन्होंने कुछ रख लिया था। कितना रखा था? तो बबीता जी ने रखा था 50 का, लेकिन उन्होंने 31 मार्च को वापस भी कर दिया है। कितने का? 15,000 का। तो रिटर्न वाले कॉलम में बबीता जी में 15,000 आ गए और डेट 31 मार्च, और पोपटलाल में डेट 20 मार्च, ये दोनों हो गए। हाँ सरकार। अब एक बात और आई कि भैया अपने जेठालाल ने माल तो रखा लेकिन उनको शर्त लगा दी थी कि भैया मैं आधा माल रख रहा हूं लेकिन 90% ऑफ सेलिंग प्राइस पे रख रहा हूं। तो जब 90% पे रख रहा हूं तो जो 10% एक तरह से उसने रिजेक्ट कर दिया। अब उसके लिए हमारे पास कोई तीसरा कॉलम तो नहीं अलग से कि इंक्रीज और डिक्रीज इन सेलिंग प्राइस के लिए कोई अलग से कॉलम आए, तो फिर उसके इसमें हमें थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। और एडजस्टमेंट क्या है, तो हम ये मान लेते हैं कि जो 10% सेलिंग प्राइस डिक्रीज हुई है वो हमारा एक तरह से रिजेक्शन है। तो रिजेक्शन वाले कॉलम में, रिजेक्शन वाले कॉलम में आप 10% ऑफ द वैल्यू कम कर दीजिए। तो रिजेक्शन वाला कॉलम, रिटर्न वाला कॉलम, कितना माल अप्रूव किया उसने? आधा। आधे माल की ओरिजिनल सेलिंग प्राइस क्या थी? तो सर पूरा माल था 50,000 का, तो आधा हुआ 25 का, और 25,000 का 10% ये होता है 2,500। तो यहां पर अमाउंट कॉलम में रिटर्न वाले जो ब्लॉक है उसमें 2,500 रुपए रिटर्न वाले कॉलम में आ जाएगा। तारीख बोलो सरकार, तो तारीख है 15 मार्च। अब सरकार 2500 रुपए अगर रिटर्न वाले कॉलम में आ गए तो बचा हुआ 22,500 सेल वाले कॉलम में आएगा कि नहीं आएगा? एब्सोल्युटली आएगा। तो सेल वाले कॉलम में 22,500। अब मालिक ध्यान से देखो, 50,000 सेंट, 2,500 रिटर्न और 22,500 सेल, तो बचा हुआ 25,000। सरकार उसके बारे में ना तो अप्रूवल आई है, ना हाँ आई है, ना ना आई है, तो वो बैलेंसिंग फिगर में आ जाएगा 25,000। चलो ये तारीख कौन सी थी जिस दिन जेठा ने ये माल अप्रूव किया था? फिफ्टींथ ऑफ मार्च। चलो ये भी हो गया। अब बताओ कौन कौन से प्राणी ऐसे थे जिन्होंने एक्सेप्टेंस दी थी? तो सर सबसे पहले अप्रूवल मिला था दया का, और दया का दया ही है, तो उसने 40,000 का अप्रूवल दिया है। यानी अप्रूवल वाला कॉलम यानी 9 10 11 12, उसमें सबसे पहले नाम आया दया, और दया ने अप्रूवल दी कब है सरकार? 20 मार्च को। अमाउंट कितना? सरकार दया ने पूरा 40,000 का अप्रूवल दिया है, लेकिन हमने तो उसको माल 60,000 का भेजा था, तो what about 20,000? तो दया बहन के 20,000 का अप्रूवल अभी भी बाकी है, वो चंपक काका से पूछ के बताएंगी। तो ये 20,000 आ गया हमारा बैलेंसिंग फिगर में, यानी ये हमारा क्लोजिंग स्टॉक है जो हमारे कस्टमर के पास पड़ा है, जिसकी ना तो अप्रूवल आई है ना रिजेक्शन आई है। ओके, इसके बाद पोपटलाल में कुछ आएगा क्या? नहीं सरकार, पोपटलाल ने तो पूरा माल वापस कर दिया। ओके, भिड़े का हिसाब क्या था? सरकार भिड़े ने पूरे पच्चीस हजार का अप्रूवल दे दिया, यानी जितना माल भेजा, अच्छा आदमी है, मास्टर आदमी है, उसने पूरा माल रख लिया, यानी उसका कोई भी अमाउंट बैलेंस में नहीं आएगा। और लास्ट बबीता जी, अब मालिक बबीता जी के थोड़े तो नखरे होंगे, तो बबीता जी ने थोड़ा एक्सेप्ट करा, थोड़ा रिजेक्ट करा और थोड़े के लिए बोलती है मैं अय्यर से पूछ के बताऊंगी। तो यहां पर नब्बे हजार माइनस पंद्रह पिछहत्तर, और अप्रूवल कितने का मिला बबीता जी से? पचास हजार का। तो अब नब्बे माइनस नब्बे माइनस पचास चालीस, चालीस माइनस पंद्रह पच्चीस हजार का ना तो अप्रूवल है ना रिजेक्शन है। अच्छा बबीता जी ने अप्रूवल कब दी थी? एकदम इकतीस मार्च को। और लास्ट बची है टप्पू सेना, और टप्पू सेना को तो साहब माल भेजा ही अपन ने अट्ठाईस मार्च को था, तो इसके पास टाइम कब तक का है? अट्ठाईस अप्रैल तक का। तो टप्पू सेना सोच के बता रही है, ना तो उसने अप्रूव किया ना रिजेक्ट करा, तो पूरा की पूरा माल, पूरा की पूरा माल क्लोजिंग स्टॉक यानी बैलेंसिंग फिगर में आएगा। तो जरा अब इन कॉलम्स को टोटल कर लेते हैं। सबसे पहले रिटर्न वाले कॉलम का टोटल करते हैं। तो रिटर्न वाले कॉलम का टोटल चालीस, पचास, पचपन और दो, fifty seven thousand five hundred. चलो अप्रूवल वाले कॉलम को टोटल करते हैं। तो चालीस, नब्बे, एक पंद्रह, एक पैंतीस, एक सैंतीस, पाँच सौ, one thirty seven thousand five hundred. और बैलेंसिंग फिगर में क्या जाएगा? Closing stock at selling price, closing stock at selling price कितना? पच्चीस, पच्चीस प्लस बीस, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और सिक्सटी, तो ये हो गया मालिक वन जीरो फाइव थाउजेंड। तो अब मालिक ये हो गया हमारा सेल्स और रिटर्न डे बुक का हिसाब। कब? जब हम फ्रीक्वेंटली ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, ना तो फ्यू है ना न्यूमरस है, हम बीच में हैं कहीं, ना तो बहुत कम है ना तो बहुत ज्यादा है, तो ऐसे केस में सिर्फ डे बुक बनेगी। और अब जब मेन बुक की बात करेंगे तो मेन बुक में ये जो कॉलम था अप्रूवल वाला, उसकी सेल बुक करेंगे, यानी हमारी एंट्री होगी Jethalal account debit twenty two thousand five hundred, Daya account debit forty thousand, Bhide account debit twenty five thousand, Babita account debit पचास हजार, to sale account credit one thirty seven thousand five hundred. सरकार रिटर्न का क्या होगा? सरकार कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमने भेजने की एंट्री नहीं करी थी तो रिटर्न की भी एंट्री नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन जितना रख लिया बस उसको मेन बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे। ये तो गई एक बात। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, कॉलम नंबर तेरह में जो बैलेंस आया एक लाख पांच हजार, वो क्या है? ये वो स्टॉक है जो हमारे कस्टमर के पास पड़ा है, लेकिन एट सेलिंग प्राइस। तो मालिक अब सेलिंग प्राइस पे हम क्लोजिंग स्टॉक तो लिखते नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? इसको कॉस्ट पे कन्वर्ट करना पड़ेगा। उठाओ कैलकुलेटर, उठाओ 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 उठाओ, हाँ चलो एक लाख पांच हजार क्या है सरकार? Selling price. ओके, What is the profit? सरकार 25% ऑन कॉस्ट, मतलब 20% ऑन सेल। तो मालिक 1,05,000 का अगर 20% प्रॉफिट है तो 80% क्या है? कॉस्ट। तो 1,05,000 का ब्रेकअप कर लो, 1 लाख और 5,000, 1 लाख का 80% 80,000 और 5,000 का 80% 4,000, यानी क्लोजिंग स्टॉक जो हमारे कस्टमर्स के पास पड़ा है, जिसकी सेलिंग प्राइस 1,05,000 है लेकिन उसकी कॉस्ट 84,000 है। तो जो एंट्री पास होगी वो होगी इन्वेंट्रीज, सुनो, inventories with customer on sales और रिटर्न अकाउंट डेबिट। फिर से inventories with customer on sales और return account debit to trading account credit, amount 84,000, और ये 84,000 बैलेंस शीट में जाएगा एट कॉस्ट प्राइस। तो मालिक ये हो गया आपका कौन सा केस, जब फ्रीक्वेंट ट्रांजैक्शन है, ना न्यूमरस ना फ्यू, जहां पे सिर्फ डे बुक बनेगी। अब इसी को अगर मैं बोलूं कि नहीं नहीं हमारे ट्रांजैक्शन तो न्यूमरस है, तो उस केस में ये डे बुक तो बनती बनती है, साथ साथ क्या बनता है, एक सब्सिडरी बुक भी बनाई जाती है। तो चलो मालिक, अब अगर यही क्वेश्चन है और ट्रांजैक्शन न्यूमरस है और ट्रांजैक्शन न्यूमरस है, तो उस केस में अब मैं डे बुक के साथ साथ अपने, अपने मेमोरेंडम बुक्स में, आप मान लो रफ बुक है अपनी, ये रफ बुक मतलब समझ में आती है ना, रफ बुक मतलब बस रफ बुक कि याददाश्त के लिए हमने लिख लिया, फेयर में नहीं लिखा, रफ बुक में लिख लिया। तो रफ बुक में यानी it is not part of main general और लेजर, ये सिर्फ हम अलग से अपनी याददाश्त के लिए, ताकि इतने सारे ट्रांजैक्शन में कोई ट्रांजैक्शन स्किप ना हो जाए, मिस ना हो जाए। तो यहां पर हम एक मेमोरेंडम बुक बना रहे हैं और मेमोरेंडम बुक बनेंगे दो खाते। दो खातों में पहला खाता होगा, पहला खाता होगा सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट, सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट, और दूसरा उन सारी पार्टियों के खाते इंडिविजुअल जिनको हमने ये माल भेजा है। अब जो सारी पार्टीज हैं इनके खातों में हम बकायदा एक एक ट्रांजैक्शन इंडिविजुअल लिखेंगे, माल भेजा, माल रिटर्न किया, माल एक्सेप्ट करा, माल पड़ा है, ऐसे जैसे रिटर्न बनता है वैसे ही बनाएंगे। लेकिन इनका जो मंथ भर का टोटल है या क्वार्टर भर का टोटल है वो लेकर जाएंगे कहां पर, सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट में। यानी सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट रोज नहीं लिखा जाएगा, सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट में पूरे महीने महीने भर की, यानी जो हमारा फिक्स इंटरवल है उसकी टोटल टोटल एंट्रीज आएंगी। जैसे अभी हमने ये क्वेश्चन उठाया, इसमें छह पार्टीज थी, इन छह पार्टीज को हमने महीने भर में तीन लाख का माल भेजा, तो हम तीन लाख के माल को जब छह बार भेजा तब नहीं लिखेंगे, बल्कि महीने भर का टोटल एक साथ इस सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट में आएगा। सिमिलरली इन्होंने जितना एक्सेप्ट करा उस सबका टोटल महीने भर का एक बार में एक एंट्री के साथ। तो अब क्या होगा, यहां पर सेल्स और रिटर्न जो खाता बन रहा है वो एक एक एंट्री नहीं लिखेगा, वो पूरे महीने भर की समरी लिखेगा, या जो भी फिक्स इंटरवल आपने तय कर रखा है। आप क्वार्टर बेसिस पे भी कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, श्रद्धा भक्ति। आप दस दिन का भी ले सकते हैं, अगर ट्रांजैक्शन बहुत ही ज्यादा है तो आप डेली भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहां पर मैं आपको पहले सारे खाते दिखाने जा रहा हूं और फिर इसके बाद इसमें एंट्रीज कैसे होगी वो बात कर रहा है। जैसे पहला खाता सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट, सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट। इसमें घड़ी घड़ी एंट्री नहीं करेंगे, इसमें एंट्री करेंगे सीधे पूरे महीने की इकट्ठी। यानी महीने भर में आठ बार, नौ बार, छह बार माल भेजा, वो आप लिख लो इंडिविजुअल खाते में, उसका टोटल आएगा यहां सेल्स और रिटर्न अकाउंट के क्रेडिट में। अब वहां पे आप किसी का इंडिविजुअल नाम नहीं लिखोगे, वहां पे आप नाम लिखोगे बाय सन्ड्रीज और नरेट करोगे गुड सेंट। फिर से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, सेल्स और return account total is a summary account, ये कोई इंडिविजुअल एंट्री का मोहताज नहीं है। इसमें जो भी ट्रांजैक्शन आएंगे वो पूरे महीने भर के एक्यूमुलेटेड ट्रांजैक्शन आएंगे। जैसे महीने भर में हमने छह लोगों को माल भेजा था तो वो रिकॉर्डिंग इंडिविजुअल उन छह लोगों के खातों में होगी, लेकिन उन सबका टोटल यहां पर आएगा। सेल्स अकाउंट मतलब क्रेडिट, तो क्रेडिट में आप लिखोगे बाय सन्ड्रीज और कितना, पूरा तीन लाख का माल। जैसे मैं यहां लिख देता हूं तीन लाख और इनर कॉलम में लिख देता हूं जेठालाल, दया, पोपट, फिर भिड़े, बबीता और टप्पू। जेठालाल को हमने पचास हजार का माल भेजा था, दया को हमने साठ हजार का माल भेजा था, पोपटलाल को हमने चालीस हजार का माल भेजा था, भिड़े को हमने पच्चीस हजार का माल भेजा था, बबीता जी को नब्बे का और टप्पू को पैंतीस का। तो इन सबको जोड़ा इनर कॉलम में और आउटर कॉलम में लिख दिया तीन लाख। इवन आपको ये लिखने की भी जरूरत नहीं है, ये तो मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं और आप एग्जाम में अपने एग्जामिनर को समझाना कि भैया ये टोटल तीन लाख आया कैसे। बाकी रियल लाइफ में ये लिखने की जरूरत थोड़ी है, इसी के बदले में तो इतने सारे खाते खोल रखे हैं, फिर ये सारे खाते खोलने का फायदा क्या निकला। लेकिन एक्चुअली आपका एग्जामिनर सिर्फ ये पूछेगा और उसमें से एक आध कोई खाता पूछ लेगा। जो पैटर्न है आपके एग्जाम का वो क्या है, वो ये पूछेगा और इन पांच छह में से कोई एक खाता पूछेगा, तो फिर आपको बताना तो पड़ेगा ना, या तो आप वर्किंग नोट बनाओ या फिर यहीं पे शो कर दो। तो समरी में आपने क्या लिखा कि हमने तीन लाख का कुल माल भेजा, गुड्स सेंट। अब अपनी वो डे बुक उठाओ और डे बुक से अब ये निकालो कि हमारा माल इस पूरे महीने में वापस कितना आया। तो याद से देखो, माल वापस आया है पचपन का, चालीस का पोपटलाल ने वापस किया और पंद्रह का बबीता जी ने वापस किया, तो पचपन का माल वापस आया। जबकि ढाई हजार रुपए हमने वापस वाले कॉलम में लिखे तो हैं, लेकिन ये एक्चुअली वापस नहीं आया है, ये तो प्राइस रिडक्शन हुआ था। यानी जब हमने माल भेजा तो जेठालाल ने शर्त रख दी कि लूंगा तभी जब दस टका डिस्काउंट दोगे। तो मैंने चूंकि हमारे इस पूरे सिस्टम में सिर्फ इतने ही कॉलम है, अलग से प्राइस इंक्रीज और प्राइस डिक्रीज का कोई कॉलम नहीं है, तो जब प्राइस डिक्रीज होती है तो आप उसको ऐसे रिटर्न ट्रीट करना, और प्राइस इंक्रीज होती है तो उसको ऐसे गुड सेंट कंसीडर करना। तो अब ये हम अलग से दिखाएंगे कि भैया इतनी प्राइस रिड्यूस हुई, तो क्या लिखेंगे, टू सन्ड्रीज।
यहां पे हर चीज by sundry to sundry, by sundry, by sundry to sundry, by sundry to sundry, लेकिन नरेशन में लिखा जाएगा कि ये सन्ड्री किस चीज के लिए। जैसे यहां पे लिखा बाय सन्ड्रीज और क्या लिख दिया, गुड्स सेंट, कितना, 3 लाख। अब ऐसे ही टू सन्ड्रीज और नरेशन में क्या लिख दिया, प्राइस रिडक्शन। कितना प्राइस रिडक्शन था सरकार, एक छोटा सा प्राइस रिडक्शन था 2500 का, लिख दिया मालिक। अब अगली इसमें क्या लिखा, टू सन्ड्रीज और इसमें लिख रहे हैं sales for the month of March. मालिक कितना माल बिका, ये देखो 1, तो मालिक मार्च महीने की टोटल सेल कितनी, तो वो है 137,500। तो अब इंडिविजुअल जो पार्टी है उनके कॉलम में उनकी रिस्पेक्टिव सेल आएगी, लेकिन ये पूरे महीने की समरी है, और जब ये पूरे महीने की समरी है तो इसमें हम टोटल अमाउंट लिखेंगे 137,500। अच्छा अब बताओ इस पूरे मार्च महीने के दौरान रिजेक्शन कितना आया, तो रिजेक्शन आया था 55,000 का, क्योंकि 2,500 का तो हमने प्राइस रिडक्शन किया था, वो रिटर्न नहीं है, कॉलम में रिटर्न वाले में आया है, लेकिन एक्चुअली रिटर्न तो ये आया, तो 55,000। फिर से वही टू सन्ड्री और नरेशन में क्या जाएगा, return during the month of March. और अब इस खाते में बैलेंसिंग फिगर में क्या आएगा, sale value of goods retained और रिमेन, रिटेन्ड नहीं बोलेंगे, remain with the customer. Retain मत बोलना, क्योंकि रिटेन मतलब होता है रख लेना, रखा थोड़ी उसने, अभी वो सोच रहा है कि रखूं कि नहीं रखूं, तो अभी वो सोच रहा है, अभी वो माल हमारा ही है, अभी उसका नहीं है। तो बताओ कस्टमर के पास मंथ एंड पर, मार्च के एंड में कितना माल सेलिंग प्राइस पर, सेलिंग प्राइस पर, सेलिंग प्राइस पर, सेलिंग प्राइस पर बिना बिका रखा है, तो सरकार 3 lakh minus all these 3, तो इन तीनों को नेट करेंगे तो कितना आया 1 लाख, और ये बन गया आपका सेल और रिटर्न अकाउंट। एक बार रिवाइज करो, सेल्स और रिटर्न अकाउंट में आप पूरे महीने भर की समरी छाप रहे हैं, तो यहां पे किसी इंडिविजुअल का नाम तो आएगा ही नहीं। तो सेल्स और return account is just a summary of all the transaction for the month. इसमें हम किसी का इंडिविजुअल नाम नहीं लिखेंगे, बल्कि पूरा पूरा टोटल लिखते जाएंगे। जैसे पूरे मार्च महीने में 3 लाख का माल भेजा, तो क्या लिखेंगे, बाय सन्ड्रीज और नरेशन में goods sent during the month 3 lakh. आप अपने एग्जामिनर को बताने के लिए लिख दो इनर कॉलम में नाम कि किस किस को माल भेजा, ऑल्दो रियल लाइफ में ये नहीं लिखा जाता। फिर डेबिट में आ जाओ, सेल्स क्रेडिट करिए तो डेबिट में क्या आएगा सरकार, क्रेडिट में सेल लिखिए तो डेबिट में आएगा रिटर्न, डेबिट में आएगा अप्रूवल, यानी आप इसको पूरा नलीफाई करोगे, यानी अप्रूव कर दिया तो भी डेबिट और रिटर्न कर दिया तो भी डेबिट। तो अब टू सन्ड्रीज में फिर से लिखा टू सन्ड्रीज और उसमें क्या लिख दिया, प्राइस रिडक्शन, कितना, जेठालाल के 2500। फिर क्या लिखा, to sundries approved by the customer 1,37,500, bracket में क्या आ गया, approved by the consumer. Individual नाम लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि इंडिविजुअल खाते हमने बना रखे हैं ऑलरेडी। फिर टू सन्ड्रीज, इस बार इनर कॉलम में क्या लिखा, रिटर्न, कितना, बबीता जी और पोपटलाल, नाम नहीं लिखना है, अमाउंट लिखना है, और टू बैलेंस करेक्ट डाउन। अब अगर हमने सबको सही लिखा है तो ध्यान से देखना, ये जो टोटल आ रहा है यही मेरे इंडिविजुअल कस्टमर का जो डेबिट बैलेंस है उसमें टोटल आना चाहिए। अगर ये मैच हो गया तो मतलब हमने परफेक्टली काम किया है। अब यहां से जो मेन बुक्स हैं ये सब कहां चल रहा है? रफ बुक में। ये सब कहां चल रहा है? रफ बुक में। तो यहां से मेन बुक में क्या जाएगा? सिर्फ दो चीजें, एक जितना माल बिका उसका अमाउंट, और दो जो माल अभी भी बिना बिका पड़ा है ईयर एंड पर उसकी cost as a closing stock. अब चलो मालिक, हमने टोटल खाता देख लिया, अब इंडिविजुअल में क्या करना है? तो इंडिविजुअल का हिसाब बहुत सिंपल है। अपने को डेटर अकाउंट बनाना आता है ना, debtor account simple pure debtor account. जब माल भेजा तो डेबिट, माल वापस कर दिया तो क्रेडिट, पैसे दे दिए तो क्रेडिट। लेकिन यहाँ पे पैसे नहीं आएंगे, यहाँ पे आएगी अप्रूवल, ताकि यहां से खाता बंद होकर मेन खाते में रिकॉर्डिंग हो सके। यानी सामने वाली पार्टी अप्रूवल देगा तो भी क्रेडिट, और जब रिजेक्ट कर देगा तो भी क्रेडिट। यानी यहां पे तो हम उसकी याददाश्त रख रहे हैं कि भाई उसको इतना माल पड़ा है, क्या उसने वापस कर दिया, हाँ तो क्रेडिट, उसने माल रख लिया तो यहां पे तब भी क्रेडिट, ताकि इस व्यक्ति को हम मेन किताब में एज ए डेटर रिकॉर्ड कर सकें। तो देखो सबसे पहले जेठा खाता बना रहे हैं, जेठा खाते पे आ जाओ। जेठा भाई को पचास हजार का माल भेजा था तो ये अपन डेबिट कर देंगे टू सेल और रिटर्न अकाउंट। क्या लिखेंगे? टू सेल और रिटर्न अकाउंट। मजेदार बात यह है कि हर ट्रांजैक्शन के आगे सेल ऑफ रिटर्न अकाउंट ही लिखना है। मजेदार बात यह है कि हर ट्रांजैक्शन के आगे नाम तो एक ही लिखना है, टू सेल और रिटर्न अकाउंट। नरेशन से समझाना है कि ये हमने काई के लिए लिखा है। तो जैसे जेठा भाई को पचास हजार का माल भेजा तो जेठा का जो पर्सनल खाता है उसमें लिखेंगे टू सेल्स और रिटर्न अकाउंट और लिख देंगे गुड्स सेंट। अब जेठा भाई ने ढाई हजार रुपए का प्राइस गिरवा दिया तो उसको क्रेडिट दो और फिर से वही लिखो बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट और नरेशन में सेल्स प्राइस रिड्यूस। फिर जेठा भाई ने बाईस हजार पांच सौ का माल रख लिया, अप्रूवल कर दिया, बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट ब्रैकेट में एक्सेप्टेड। अब बचे वो पच्चीस, ना अप्रूवल ना रिजेक्शन, तो बाय बैलेंस कैरी डाउन। लिख के देखते हैं। ये आपका जेठा भाई का अकाउंट, जब माल भेजा तो आप क्या लिखोगे? टू टू सेल्स और रिटर्न अकाउंट और नरेशन में क्या लिख दिया? Good Saint amount. अब इसमें से जेठा भाई ने आधे माल को एक्सेप्ट करा लेकिन नब्बे परसेंट पे, तो आधा माल पच्चीस का नब्बे परसेंट बाईस पांच सौ, तो क्या लिखेंगे? बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट और क्या लिख देंगे? अप्रूव्ड। अब मजेदार बात यह है कि बस ये वो अमाउंट है जो मेन Accounts में एज ए सेल बुक किया जाएगा। अब आधे माल का दस परसेंट उसने क्या किया? उसने प्राइस कम करवाई। अब डे बुक में हमारे पास उसका कोई कॉलम नहीं था तो उसको हमने काय में लिखवाया था? रिटर्न वाले कॉलम में। तो यहाँ पे तो हम इज्जत से लिख सकते हैं, तो बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट और नरेशन में क्या लिख दिया? प्राइस रिडक्शन, कितना?
अब बचे हुए 25 का क्या हुआ? सरकार बचे हुए 25 का ना तो अप्रूवल आया ना रिटर्न आया, तो बाय बैलेंस कैरी डाउन, और ये वो बैलेंस वाला जो तेरहवां कॉलम है वहां पे आ जाएगा। ओके, चलो अब एक और खाता उठाते हैं, दया बहन का खाता उठाते हैं। दया बहन को हमने 12 मार्च को माल भेजा। जब 12 मार्च को माल भेजा तो उसके पर्सनल अकाउंट में हमने लिख दिया टू सेल और रिटर्न अकाउंट, और नरेशन में गुड्स सेंट, अमाउंट 60,000। अब दया बहन ने उसमें से ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को कुछ माल रख लिया, कितने का? 40,000 का। कितने का माल रख लिया? 40,000 का। तो क्या लिखेंगे? बाय, लिखना तो बार बार वही है, बाय सेल्स और रिटर्न टू सेल्स और रिटर्न, और सेल्स रिटर्न में क्या लिखना है? To sundry by sundry, to sundry by sundry. सारा खेल नरेशन का है, यानी आपको जो भी समझाना है वो नरेशन के थ्रू समझाओगे, बाकी लिखना तो देखो सेल्स और रिटर्न खाते में टू और बाय सन्ड्री, और इन खातों में बाय और टू सेल्स और रिटर्न अकाउंट, बार बार यही लिखना है, सिर्फ नरेशन समझाना है। तो ये लिख दिया सरकार मैंने 40,000, और बैलेंसिंग फिगर 20,000 वो है जिसका ना तो अप्रूवल आया ना रिजेक्शन आया। अच्छा, पोपटलाल खाता, माल भेजा टू सेल्स और रिटर्न गुड्स सेंट, अमाउंट 40,000, और अब क्या करेंगे? उसने माल वापस कर दिया, पूरा रिजेक्ट कर दिया, हाँ तो भी नाम तो वही आएगा, बाय सेल्स और रिटर्न ब्रैकेट में रिटर्न रिजेक्टेड, कितना मालिक? पूरा 40,000। अगला खाता बोलो सरकार, भिड़े मास्टर आए, भिड़े मास्टर को मैंने 25,000 का माल भेजा, लिखूंगा क्या? वही टू सेल्स और रिटर्न अकाउंट और गुड सेंट, ठीक है। फिर उसके बाद भिड़े मास्टर अच्छे व्यक्ति थे, उनने पूरा माल एक्सेप्ट कर लिया। तो जब पूरा माल एक्सेप्ट कर लिया तो खाते में नाम तो फिर से वही आया, बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट और 25,000। नरेशन में क्या जाएगा? एक्सेप्टेड। लास्ट कौन है? बबीता जी। ओके, बबीता जी को हमने 90,000 का माल भेजा। जब 90 का माल भेजा तो लिखा क्या? टू सेल्स और रिटर्न और नरेशन में गुड सेंट। अब बबीता जी ने इसमें से कुछ रिटर्न कर दिया 31 मार्च को। कितना रिटर्न किया था चेक करो। तो बबीता जी ने 15,000 का रिटर्न किया था और 50 का एक्सेप्ट किया था। नाम तो वही आएगा, बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट और ब्रैकेट में एक्सेप्टेड और रिजेक्टेड। तो बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट ब्रैकेट में रिटर्न 15,000, फिर से बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट ब्रैकेट में एक्सेप्टेड 50,000, और मालिक जिसके लिए ना तो अप्रूवल आई ना रिजेक्शन आया वो हो गया आपका। And what about Tappu Sena? Tappu Sena को हमने 35,000 का माल भेजा था और टप्पू सेना से ना तो कोई एक्सेप्टेंस आई ना रिजेक्शन आया, तो एज it is 35,000 balancing figure. अब आप ध्यान से देखो, बैलेंसिंग फिगर 35 प्लस 25, 35 और 25 60। चलो यहाँ पे कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं है, यहाँ पे कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं है, यहाँ पे है तो 60 और 20 80, 80 और तो सी 25 दिख रहे हैं, हाँ तो 80 और 25 एक पाँच, और यही आपके सेल्स और रिटर्न के टोटल खाते का बैलेंसिंग फिगर है। तो ये हो गया क्रॉस चेक। मालिक अब आप सुनना, एग्जाम में वो आपसे बोलेगा कि ये पूरा खाता बनाओ, सेल्स और रिटर्न टोटल बनाओ, और इन छह में से किसी एक या दो के बारे में बोलेगा कि बस इन दो के खाते बना दो और इसके बदले में पांच नंबर ले जाओ। वो आपसे 99% ये डे बुक नहीं बनवाएगा, क्योंकि डे बुक बनाने में करना क्या है, सिर्फ कॉलम भरने, और कॉलम भरने के लिए वो पांच नंबर दे दे आपको तो वो इतना अच्छा भी नहीं है। ठीक है मालिक, तो ये हो गया आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन। अब हम देखते हैं कि एग्जाम में इसी वैरायटी का कोई क्वेश्चन आया क्या, क्योंकि तीन बार एग्जाम में आया था और तीन में से दो बार कौन सा आया, पहला case when the transaction are few. लेकिन क्या न्यूमरस के भी क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं? हाँ सरकार, नवंबर 19 में बॉनी हो गई और नवंबर 19 में इस, इस मेथड का, इस सिस्टम का भी एक क्वेश्चन आ गया। चलो देखते हैं। चलो मालिक, नवंबर 19 में 5 मार्क्स का क्वेश्चन ये अब हम देखते हैं। A firm sent goods on sales और रिटर्न बेसिस, बहुत अच्छी बात है। Customers have the choice of returning the goods within a month, यानी आज अगर माल भेजा है तो एक महीने में तय करना है साहब, रखना है या वापस करना है, और अगर आपने कुछ भी नहीं बोला तो हम मान लेंगे कि आपने रख लिया। ओके, ड्यूरिंग मई 18, तो भैया हमारे खाते बन रहा है इस बार मई 18 के लिए, जैसे अभी हमने क्या बनाए थे मार्च के लिए, इधर मई 18 के लिए है। The following are the detail of goods sent. चलो डिटेल बाद में पढ़ेंगे, पहले रिक्वायरमेंट पढ़ लो, ताकि अगर हमने रिक्वायरमेंट पढ़ ली तो शायद हम पढ़ते पढ़ते इस क्वेश्चन को 5 नंबर के लिए पढ़ते पढ़ते सॉल्व कर लेंगे। तो रिक्वायरमेंट क्या है? Show in the books of the firm the sales और रिटर्न अकाउंट, मतलब total account, total account, sales और रिटर्न अकाउंट, टोटल अकाउंट, और इंडिविजुअल खाते का नाम बोलते हैं तो खाते का नाम P account, Q account, A account, X account, ये इससे बड़े हो ही नहीं पाए, तो ये हमेशा से ही बोलते हैं इसका नाम एक्स है, बोले घर का नाम है। ठीक है, चलो एंड कस्टमर क्यू अकाउंट, अभी समझाया था कि वो छह के छह खाते नहीं पूछेगा, कोई एक का खाता पूछ लेगा या मैक्सिमम दो के पूछ लेगा। तो एक अपने को बनाना है सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट, और वहां पे क्या आता है by sundry to sundry, by sundry to sundry, और नरेशन में अपन लिख देते हैं भेजा बेचा वापस आया बैलेंस, भेजा बेचा वापस आया बैलेंस, भेजा बेचा वापस आया बैलेंस। ओके, तो 2 मई, 8 मई, 12 मई, 18 मई, 20 मई और 27 मई को हमने पीबीक्यू और डीईआर को माल भेजा, रिस्पेक्टिवली कितना 17,000, 22,000, 25,000, पाँच पाँच सौ, दो हजार और 28,000। चलो, तो मैंने बनाया आपके लिए एक खाता, सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट, सेल्स और रिटर्न टोटल अकाउंट, और वहां पे लिखना क्या है, बिंदास, आप तो 5 चीजें लिख दो, 5 भी नहीं 4 चीजें लिख दो, क्योंकि इस बार वो प्राइस रिडक्शन एडजस्टमेंट नहीं हुआ, तो 4 ही चीजें हैं। भेजा, भेजा, बेचा, वापस आया और बैलेंसिंग फिगर, भेजा बेचा वापस आया और बैलेंसिंग फिगर। और मजेदार बात, बाय सन्ड्री टू सन्ड्री। तो मालिक बाय सन्ड्रीज, और क्या लिख दूं इनर कॉलम में, goods sent for the entire month. मैंने बता दिया था कि भैया इनर कॉलम में हमें किसी के नाम लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन हमें अपने एग्जाम को बताना है कि ये इन इनका टोटल था, इसलिए हम यहाँ लिख रहे हैं, रियल लाइफ में नहीं लिखा जाता। तो चलो अमाउंट लिखते हैं। सबसे पहले, सबसे पहले पी अमाउंट है 17,000, फिर आया क्यू, नहीं पी के बाद आया बी, अमाउंट है 22,000, फिर इसके बाद आया क्यू और अमाउंट है 25,000, फिर आया डी और अमाउंट है 5,500, फिर आया ई अमाउंट 2,000 और लास्ट में आया आर अमाउंट 28,000। तो टोटल हिसाब क्या आया, अट्ठाईस दो तीस, तीस अट्ठाईस और दो तीस, पाँच पैंतीस, पाँच चालीस, बीस साठ, अस्सी, नब्बे, ninety seven, ninety nine, five hundred. तो मालिक for the month of May जो कुल माल मैंने बेचने के लिए भेजा वो था 99,500 का। अब अगर कोई ओपनिंग बैलेंस होता तो हम वो भी लिख देते, बाय बैलेंस ब्रोट डाउन, ठीक है। अब नहीं है तो यही आएगा। अगर कोई ओपनिंग आए आ जाए तो ध्यान रखना बाय बैलेंस ब्रोट डाउन। क्यों? जैसे मई महीने में कुछ माल ऐसा होगा ना जिसका अप्रूवल बाकी है, तो ऐसे ही अप्रैल का भी तो कुछ होगा जो मई में आना बाकी है। अब लेकिन क्वेश्चन ने नहीं दिया तो लीव it, दे देता तो हम कंसिडर कर लेते, कंसिडर करना है अगर क्वेश्चन देता तो। अब पार्टी कौन कौन है, पी बी क्यू और डी ई आर, ठीक है। चलो अब पढ़ते हैं किसने क्या क्या किया। Within the stipulated time P and Q return goods, P और क्यू इन्होंने माल वापस कर दिया, तो कितना हुआ 17 और 25, 17 और 25, 42,000। क्या लिखेंगे सरकार, वही टू सन्ड्री, और नरेशन में क्या लिखेंगे 17,000 और क्यू 25,000, टोटल हुआ 42,000। चलो अब इसके आगे बोले तो इसके आगे क्वेश्चन बोलता है कि साहब B D and E signified that they have accepted the goods. तो मालिक कौन कौन, एक बी यानी 22,000, फिर डी यानी पाँच पाँच सौ, दोनों मिला के हो गए सत्ताईस पाँच सौ, और तीसरा भाई है ई यानी 2,000। इन तीनों ने बोल दिया कि कबूल है, कबूल है, कबूल है। तो मालिक फिर से बाईस पाँच सत्ताईस दो उनतीस, twenty nine thousand five hundred. Inner column में लिख देते हैं बी बाईस हजार, डी पाँच पाँच सौ और ई दो हजार। और क्या लिखें, सरकार कबूल है, एक्सेप्टेड। अब सरकार ये कुल मिला के छह प्राणी थे, इसमें से पांच प्राणियों के बारे में हमें पता पड़ गया कि दो ने रिजेक्ट कर दिया, तलाक तलाक तलाक, और तीन ने बोला कबूल है कबूल है कबूल है। लेकिन एक जो भाई था आर, वो अभी भी सोच रहा है कि कबूल करूं या रिजेक्ट करूं, कबूल बोलूं या तलाक बोलूं। तो हमने बोला चल ठीक है, आराम से सोचता रहे, अभी तेरे पास टाइम है। तो जब हमने कब माल भेजा था 27 मई को, 27 मई को, तो तेरे पास तो 27 जून तक का टाइम है, आराम से सोच। तो 31 मई का हिसाब क्या, 31 मई को ये व्यक्ति ना तो बिका है ना रिजेक्ट हुआ है, तो फिर to balance carried down, to balance carried down, acceptance और rejection pending at selling price. तो, तो आर का बैलेंस बैलेंसिंग फिगर में आगे बढ़ा देंगे, तो to balance carry down 8,000, और इस प्रकार आपका ये हो गया पूरा सेल्स और रिटर्न अकाउंट बंद। फिर से एक बार रिवाइज कर लो, सेल्स और रिटर्न अकाउंट में क्रेडिट में आ जाएगा पूरे महीने की सेल, अगर कोई ओपनिंग बैलेंस है तो बाय बैलेंस ब्रोट डाउन। अब डेबिट में क्या आएगा, टू अप्रूवल, अप्रूवल नहीं लिखना, क्या लिखना है सन्ड्री, और ब्रैकेट में अप्रूवल, टू सन्ड्री, ब्रैकेट में क्या लिखना है रिजेक्शन, और टू बैलेंस कैरी डाउन। अगर कोई प्राइस चेंज हो जाए यानी प्राइस बढ़ जाए तो आप क्रेडिट कर देना, और अगर प्राइस कम हो जाए तो डेबिट कर देना, लिखना क्या सन्ड्रीज, और ब्रैकेट में प्राइस इंक्रीज या प्राइस डिक्रीज। अब क्वेश्चन ने क्या पूछा कि भैया क्यू अकाउंट भी बनाओ, हम बोल रहे हैं क्यू बनाओ, बोल रहे हैं नहीं क्यू बनाओ, हमने बोला क्यू बनाओ, बोले क्यू बनाओ, चलो तो क्यू अकाउंट में जब माल भेजा तो हमने क्या लिखा, Q account debit to sales और रिटर्न अकाउंट, और जब वो एक्सेप्ट कर ले या रिजेक्ट कर ले तो भी ये लिखना है बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट। सारा खेल यहां पर भी नरेशन का है, यानी फिर से सुनो, सेल्स और रिटर्न अकाउंट में आएगा to sundry by sundry, to sundry by sundry, और पर्सनल अकाउंट में आएगा बाय सेल्स और रिटर्न टू सेल्स और रिटर्न, और नरेशन घूमती जाएगी। चलो तो क्यू अकाउंट में टू सेल्स और रिटर्न अकाउंट कितने का माल भेजा क्यू को सरकार 25,000 का, और क्या लिख दिया to goods sent on approval basis. और ये क्यू बदमाश था, इसने पूरा माल वापस कर दिया। तो फिर से क्या लिखोगे, बाय सेल्स और रिटर्न अकाउंट, और नरेशन में रिटर्न ऑब्लिक रिजेक्टेड, कितना सरकार पूरा माल वापस कर दिया 25,000, और ये हो गया क्यू अकाउंट कंप्लीट और 5 मार्क्स कंप्लीट। मालिक 5 मार्क्स सोचो इस काम के मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर अब मेरी तरफ से, ये चैप्टर अब मेरी तरफ से पूरा कंप्लीट हुआ, पूरा कंप्लीट हुआ, एकदम कंप्लीट। मैंने आपको तीनों एग्जाम के क्वेश्चन करवा दिए और जितने मेरी तरफ से हो सकते थे बेसिक क्वेश्चन वो भी करवा दिए। तो आई होप यहां से आपके एग्जाम में अगर कुछ आएगा तो 5 में से 5 लाओगे आप। हाँ, अच्छी हैंडराइटिंग के लिए एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाए तो अलग बात है, बाकी 5 में से 5 तो पक्का आएंगे। तो चलिए मालिक, मिलते हैं अगले वीडियो में विथ न्यू चैप्टर, और उस चैप्टर में अब हम क्या डिस्कस करेंगे, तो हम स्टार्ट करेंगे not for profit making organisation. 10 marks के लिए आपके एग्जाम में आएगा। तो चलिए मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.